Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ जो कि है टॉप 50 जीके एमसीक्यूज एसएससी एग्जाम्स। ठीक है, तो एसएससी एग्जाम से रिलेटेड टॉप 50 जीके एमसीक्यूज हम इस सीरीज़ में कवर करेंगे। तो मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस जो है ना फ्रेंड्स सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी अपकमिंग एग्जाम एसएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। देखिए फ्रेंड्स, ये हर एक एसएससी एग्जाम जैसे कि CGL, CHSL, CPO, GD, steno, MTS हर एक एग्जाम के लिए यूजफुल होगा। पूरे सिलेबस को ध्यान रख के ये वीडियो बनाया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। साथ में हम सारे इंपॉर्टेंट को जो भी टॉपिक के रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे उनको भी इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which dance is performed by women of Maharashtra. तो महाराष्ट्र की महिलाएं इनमें से कौन सा नृत्य करती हैं? इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा friends option number C, Lavani dance. ठीक है, लावनी डांस जो है ना ये परफॉर्म किया जाता है by people of women of Maharashtra. इसके साथ बात की जाए घूमर डांस, तो घूमर कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है? ये ट्रेडिशनल फोक डांस है फ्रेंड्स, कहाँ का? राजस्थान का। ठीक है, इसके साथ बात करें बिहू, बिहू कहाँ की डांस है? ये फोक डांस है असम की। और साथ में फ्रेंड्स भांगड़ा की बात की जाए तो ये ट्रेडिशनल डांस है जो कि पंजाब में परफॉर्म किया जाता है हार्वेस्ट सीजन के टाइम। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट्स हो गए। इसके साथ और भी डांस फॉर्म्स जो है उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो एग्जाम में ज़्यादातर देखे जाते हैं उनको मैंने कवर किया है। देखिए पहले असम स्टेट की बात की जाए तो यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है बिहू, बिछुआ, नाट पूजा, महारस, काली गोपाल, इसके साथ बुगुरुम्बा, नागा डांस, खेल गोपाल, तबल चोंगली, कनौय और झुमुरा होजा बनाए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो खेल गोपाल है और साथ में आप केनॉय देख रहे हैं, है ना, नागा डांस, ये सब काफ़ी बार एग्जाम में देखा जाता है, नट पूजा, बिहू, राइट। नेक्स्ट बात करें बिहार, तो बिहार से है जाता जतिन, बाखो बखेन, पनवरिया, सामा चकवा और विदेशिया। हिमाचल प्रदेश में फ्रेंड्स परफॉर्म किया जाता है झोरा, झाली, चरही, दामन, छापेली, महासू, नाटी और डांगी। तो नाटी जो है ना हिमाचल प्रदेश का काफ़ी फेमस फोक डांस है जो एग्जाम्स में काफ़ी बार देखा जाता है। जम्मू कश्मीर की बात की जाए फ्रेंड्स तो रौफ, हिकत, मंडजास, कुड़ डांडी नाच और दमाली, ये है यहाँ पे जम्मू कश्मीर से। केरला से फ्रेंड्स काफ़ी बार एग्जाम्स में आते हैं क्वेश्चंस। देखिए कथकली, ओट्टम थुलाल, मोहिनी अट्टम और यहाँ पे है काईकोटी काली। नेक्स्ट बात की जाए महाराष्ट्र, अभी हमने डिस्कस किया था लावनी डांस यहाँ से परफॉर्म किया जाता है। नेक्स्ट है नाकटा, फिर कोली, लेजिम, गाफा, दाही काला और इसके साथ बोहादा। उड़ीसा से फ्रेंड्स है ओडिसी, सावरी, घूमरा, पैनका, मुनारी और छाऊ। अगला रहेगा वेस्ट बंगाल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए वेस्ट बंगाल में परफॉर्म किया जाता है काथी, गंभीरा, धाली, जात्रा, बॉल, मरासिया, महाल और कीर्तन।
नेक्स्ट बात आती है राजस्थान की। इससे पहले पंजाब भी देख लीजिए, भांगड़ा, गिद्दा, दाफ, धमन, भांड और नकौल। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पंजाब के भी फोक डांसेस एग्जाम में काफ़ी रिपीट होते हैं। राजस्थान से है घूमर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चक्री, गंगौर, इसके साथ झूलन लीला, झूमा, सुईसिनी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, घापल और कालबेलिया। कालबेलिया भी definitely very important for all the exams. Uttar Pradesh से है नौटंकी, ठीक है, रासलीला, कजरी, झोरा, छापेली और जैता। नेक्स्ट बात की जाए लक्षद्वीप, तो फ्रेंड्स लक्षद्वीप में होता है लावा, कोलकाली और परिचाकली। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फोक डांसेस हैं जो आपको अच्छे से याद रख लेने हैं। बाकी जो स्टेट्स हैं उनके भी फोक डांसेस हम आगे आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे, तो आपको इस पूरे सीरीज में साथ में रहना है फ्रेंड्स। हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम से रिलेटेड हम इन वीडियोस में कवर कराएँगे आपको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which article of Indian constitution is related with special provision in respect to the state of Maharashtra and Gujarat. तो आपको बताना है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों के संबंध से विशेष प्रावधान से संबंधित है। तो यहाँ पे special provision with respect to Maharashtra and Gujarat ये दिया गया है आर्टिकल 371 में। इसके साथ फ्रेंड्स आर्टिकल 386 की बात की जाए तो इसमें क्या बात किया गया है, इसमें बात किया गया है पावर ऑफ प्रेसिडेंट के बारे में to merge a union territory with an adjacent state. तो अगर स्टेट बगल पे है किसी भी यहाँ पे यूनियन टेरिटरी के, तो उन दोनों को मर्ज करने का जो अधिकार है प्रेसिडेंट के पास होता है, ये 386 आर्टिकल में दिया गया है। तो friends special provision related to different state, इसके बहुत सारे आर्टिकल्स हैं। यहाँ पे देखिए मैंने आपके लिए एक लिस्ट प्रोवाइड किया है, आप देख सकते हैं 371 में बात की गई है महाराष्ट्र और गुजरात के स्पेशल प्रोविजन के बारे में, 371 ए में नागालैंड के बारे में है, 371 बी ये पूरा सीरीज है, यहाँ पे असम की बात है, 371 सी में मणिपुर, डी में है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, 371 ई में यहाँ पे friends establishment of central university in Andhra Pradesh की बात की गई है। 371 एफ की बात की जाए तो यहाँ पे special provision with respect to Sikkim, G में मिजोरम के बारे में, एच में अरुणाचल प्रदेश, आई में गोवा और जे में कर्नाटका के बारे में यहाँ पे स्पेशल प्रोविजन की बात की गई है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, व्हाट इज प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। ठीक है, तो मुद्रा इसका एक फुल फॉर्म भी है, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स प्रधानमंत्री मुद्रा स्कीम जो है ना, ये एक लोन स्कीम है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। देखिए पीएम मुद्रा योजना के बारे में बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है माइक्रो यूनिट्स डेवलपमेंट, आप देखिए M U D and refinance agency. तो आप देख रहे हैं मुद्रा इसका फुल फॉर्म हो गया। इसमें है क्या, देखिए ये स्कीम को लॉन्च किया गया था अप्रैल एट्थ 2015 को, जिसमें अप टू 10 लैक्स तक का लोन जो है non corporate, non farm, small और माइक्रो एंटरप्राइज को दिया जाता है। इसमें जो लोन्स की कैटेगरी है तीन हिस्सों में बांटी गई है। पहला होता है फ्रेंड्स शिशु, सेकंड है किशोर और तरुण। आपसे एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि शिशु, किशोर, तरुण ये किस स्कीम से रिलेटेड है, तो ये यहाँ पे रिलेटेड है मुद्रा स्कीम से। ओके, तो शिशु में फ्रेंड्स क्या है कि लोन अप टू फिफ्टी थाउजेंड दिया जाता है, किशोर में दिया जाता है फिफ्टी थाउजेंड से लेके फाइव लाख तक का लोन और तरुण में फाइव लाख से टेन लाख तक का लोन दिया जाता है। तो इस तरीके से जो है अप टू टेन लाख का लोन मुद्रा के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है what does R stand in Mudra, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रिफाइनेंस। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट रहेगा, देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिए हैं क्योंकि यहाँ इससे भी क्वेश्चंस देखे जाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, in M S Excel 365, which of the following shortcut is used to copy the contents and format of topmost cell of a selected range into the cells below? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपको बताना है कि कौन सा शॉर्टकट, अ, यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है to copy the contents and the format of topmost cell of selected range in the cells below. तो यहाँ पे यूज किया जाता है friends control D. Right answer हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे एम एस एक्सेल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज मैंने इंक्लूड किए हैं। आप देखिए कंट्रोल ए, ये तो सेलेक्ट ऑल होता है, कंट्रोल बी में बोल्ड होता है, कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we से फ्रेंड्स पेस्ट होता है, ठीक है। कंट्रोल एक्स से कट होता है। इसके साथ बात की जाए देखिए यहाँ पे कंट्रोल ई से work office 10, control F से फाइन। इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पे हर एक शॉर्टकट की मैंने इंक्लूड कर दिया। एक बार आप जस्ट इसको गो थ्रू कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, द कर्म योद्धा Granth book was released by which of the following politician. तो यहाँ पे देखिए क्रम योध, कर्म योद्धा ग्रंथ, इस बुक को फ्रेंड्स, अ, यहाँ पे रिलीज किया गया है by Amit Shah. Option number A इसका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। बात करें इस बुक में क्या दिया गया है तो the Granth narrates the life of Narendra Modi, the prime minister of India and his political journey. It describes PM Modi as Karma Yodha, a man with determined resolution. It outlines how his leadership has transformed India. तो फ्रेंड्स इस बुक में बात की गई है नरेंद्र मोदी जी के बारे में, जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर, इनकी पॉलिटिकल जर्नी जो है इस बुक में इसके बारे में बताया गया है। इस बुक को रिलीज किसने किया है? ये अमित शाह ने रिलीज किया है। नेक्स्ट रहेगा which of the following is the largest peninsular river in India. तो यहाँ पे भारत का सबसे लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर जो है ना ये हो जाएगा गोदावरी। फ्रेंड्स बात की जाए गोदावरी की तो इसका जो ओरिजिनेशन है ना ये त्र्यंबकेश्वर के पास होता है, जो कि महाराष्ट्र में नासिक के पास लोकेटेड है। ओके, तो आप ये पिक्चर में देख सकते हैं ये गोदावरी है जो यहाँ से, अ, स्टार्ट होकर के इधर बे ऑफ बंगाल में जाकर के गिरती है। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, देखिएगा Chandigarh international airport has been renamed as. तो चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का न्यू नेम या फिर इसको रीनेम कैसे किया गया, इसका नाम है नया Shaheed Bhagat Singh international airport.
अगला question, the Sattriya dance form originated in which of the following Indian states? तो फ्रेंड्स सत्रिया डांस इसका ओरिजिनेशन जो है ना ये हुआ है असम स्टेट में। Correct answer option number A हो जाएगा। देखिए सत्रिया डांस फॉर्म ये फिफ्टीन सेंचुरी से देखा जा रहा है और ये ओरिजिनेट हुआ है मोनास्ट्रीज ऑफ असम में बाय ग्रेट वैष्णव सेंट। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये one of the classical dance है इंडिया का। देखिए सारे इंडिया के क्लासिकल डांसेस की बात की जाए तो यहाँ पे देखिए भरतनाट्यम जो कि तमिलनाडु में किया जाता है परफॉर्म, कथकली केरला का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, उड़ीसी उड़ीसा, मोहिनीअट्टम केरला से है। कथक की बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश में परफॉर्म किया जाता है। Sattriya friends Assam already discuss किया हमने, और मणिपुरी है मणिपुर का, राइट। चलिए अगला question, which among the following is the highest peak of Andaman and Nicobar island? तो अंडमान और निकोबार आइलैंड का सबसे हाईएस्ट पीक यहाँ पे है saddle peak. Correct answer option number B है। देखिए सैडल पीक जो है ये लोकेटेड है नॉर्थ अंडमान आइलैंड में और फ्रेंड्स ये सराउंडेड है सैडल पीक नेशनल पार्क से। इसके साथ फ्रेंड्स एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आप देखिए, अगर आपसे पूछा जाए, आप देख रहे हैं ये पिक्चर है, ये है सैडल पीक नेशनल पार्क है ना, और यहीं पे है सैडल पीक जो हाईएस्ट पीक है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का। इसके साथ फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि टेन डिग्री चैनल जो है, है ना, ये किसको सेपरेट करता है, है ना, तो ten degree channel friends Andaman को निकोबार आइलैंड से सेपरेट करता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये अंडमान है और ये निकोबार आइलैंड से, और बीच में ये है टेन डिग्री चैनल। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन को देखिए। Which one of the following provision of Indian Constitution is not borrowed from Constitution of Britain? तो ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से इनमें से कौन सा प्रोविजन नहीं लिया गया है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या लिया गया है पहले आपको ये पता होना चाहिए, है ना। तो देखिए ब्रिटेन से यहाँ पे लिया गया है parliamentary form of government, rule of law, ठीक है, इसके साथ सिंगल सिटीजनशिप, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर ये लिया गया है, cabinet system, prerogative writs, bicameralism और पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस। तो यहाँ पे बाइकैमरलिज्म भी लिया गया है। फंडामेंटल राइट्स जो है ना फ्रेंड्स ये लिया गया है कहाँ से, ये लिया गया है फ्रेंड्स यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, not borrowed आपसे यहाँ पे पूछा गया था। इसके साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के से ही फ्रेंड्स कुछ यहाँ पे प्रोविजन लिए गए थे, जैसे कि है फेडरल स्कीम, ठीक है, इसके साथ बात की जाए ऑफिस ऑफ जुडिशरी, इसके साथ public service commission, emergency provision and administrative details. तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया गया था। आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से फ्रेंड्स लिया गया था डायरेक्टिव प्रिंसिपल, जो काफ़ी सारे एग्जाम में रिपीट होता है। Nomination of member of Rajya Sabha भी लिया गया है आयरलैंड से, और method of election of president, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के इलेक्शन का जो मेथड है ये लिया गया है आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से।
नेक्स्ट बात करें अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया गया है, तो fundamental rights, independence of judiciary, judicial review, impeachment of president लिया गया है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से, और पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट भी अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जाए तो यहाँ से appointment of governor, federation with unitary bias, residuary powers और इसके साथ friends advisory jurisdiction of supreme court लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है कॉन्करेंट लिस्ट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Freedom of trade and commerce भी यहाँ से लिया गया और joint sitting of two houses of parliament भी ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रोविजंस थे जो डिफरेंट कंट्रीज से लिए गए हैं इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में। तो एग्जाम में ये काफ़ी बार रिपीट होता है, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए अगला question on learning about the Jallianwala Bagh massacre, dash expressed the pain and anger of the country by renouncing his knighthood. तो देखिए यहाँ पे जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में जानने पर किसने अपनी नाइटहुड का त्याग करके देश के दर्द और गुस्से को व्यक्त किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए Tagore wrote an letter to the viceroy of India expressing his repugnance and sorrow over the brutal accident. इसके साथ यहाँ पे फ्रेंड्स जलियांवाला बाग मैसेक्रे की बात की जाए तो ये कब हुआ था? ये 1919 में हुआ था। ठीक है, इसे हम मैसेक्रे ऑफ अमृतसर भी कहते हैं। इसमें क्या हुआ था? Incident in which British troops killed several hundred unarmed Indian protesters. ठीक है, तो ब्रिटिश ट्रूप्स ने डिफरेंट जो अनआर्म्ड इंडियन प्रोटेस्टर्स थे उनकी यहाँ पे जान ली थी, हत्या की थी। अगला क्वेश्चन, a megabyte consist of 1024 क्या है ना? तो फ्रेंड्स एक मेगाबाइट में होता है यहाँ पे 1024 किलोबाइट। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। यहाँ पे आप पूरा पिक्चर देख सकते हैं, एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं। ठीक है, इसके साथ स्मॉलेस्ट यूनिट अगर आपसे पूछा जाए तो ये होता है बिट। 1 किलोबाइट में फ्रेंड्स 1024 बाइट्स होते हैं, 1 मेगाबाइट में 1024 किलोबाइट्स होते हैं। इसी तरीके से ये सीरीज चलता है, मेगाबाइट यहाँ पे ये गीगाबाइट, फिर टेराबाइट, फिर आता है फ्रेंड्स पेटाबाइट, एक्साबाइट और इसके साथ जेटा और योटाबाइट, राइट। चलिए next question, which of the following is not a play written by Shakespeare. तो इनमें से कौन सा ऐसा प्ले है जिसको शेक्सपियर ने नहीं लिखा है? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे शेक्सपियर के द्वारा नहीं लिखा गया है the candle stand. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो शेक्सपियर ने कौन-कौन से प्लेज लिखे हैं, इंपॉर्टेंट प्लेज इनके बारे में बात करें तो Hamlet, the Merchant of Venice, All Wants That Ends Well, इसके साथ रोमियो जूलियट और किंग लियर। तो ये सब कुछ शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है।
इसके साथ यहाँ पे देखिए Othello, the comedy of errors, Antony and Cleopatra, ये भी शेक्सपियर ने ही लिखा है। Next question, which article of Indian Constitution mentions that it is duty of union government to protect state against external aggression and internal disturbance? तो आपको बताना है कि भारतीय संविधान का कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसमें बताया गया है कि एक्सटर्नल अग्रेशन और इंटरनल डिस्टर्बेंस से किसी भी स्टेट में अगर ये होता है तो उसको जो है यूनियन गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करेगी। तो फ्रेंड्स ये प्रोविज़न दिया गया है आर्टिकल 355 में। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पे, देखिए the plants of which of the following plant kingdoms are known as algae. तो इनमें से किसको एल्गे कहा जाता है, अदर नेम इसका एल्गे है। तो थैलोफाइट को फ्रेंड्स हम एल्गे के नाम से जानते हैं। डिफरेंट एग्जाम्पल्स ऑफ एल्गे देखा जाए तो कैरा, लाइकेन और स्पाइरोगायरा, ये सब थैलोफाइट के एग्जाम्पल्स हैं। इसके साथ उल्वा, क्लैडोफोरा, ये भी यहाँ पे थैलोफाइट्स के ही एग्जाम्पल हैं। फ्रेंड्स बायोलॉजी से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a dash is an electronic device that receives a weak signal and regenerates it. तो देखिए इनमें से कौन सा एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो रिसीव करता है वीक सिग्नल को और उसको फिर रीजनरेट करता है, तो ये है रिपीटर। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे वीक सिग्नल को यहाँ पे रिसीव कर रहा है और फिर उसको रीजनरेट कर रहा है। अगला रहेगा in which year Mahatma Gandhi organised a satyagraha in the Kheda district of Gujarat in support of peasants. तो किस वर्ष महात्मा गांधी ने किसानों के समर्थन में गुजरात के खेड़ा जिले से सत्याग्रह का आयोजन किया था? तो ये इन्होंने किया था फ्रेंड्स 1918 में। तो देखिए ये सत्याग्रह था द खेड़ा सत्याग्रह जो कि 1918 में हुआ था, जिसको खेड़ा डिस्ट्रिक्ट, गुजरात के खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किया गया था by Mahatma Gandhi during British rule. Next, the scientific study of cell is, तो सेल के साइंटिफिक स्टडी को हम कहते हैं फ्रेंड्स साइटोलॉजी। और हिस्टोलॉजी क्या होता है? ये होता है study of tissues. Okay, tissue के स्टडी को हम कहते हैं हिस्टोलॉजी और साइटोलॉजी स्टडी ऑफ सेल होता है। नेक्स्ट रहेगा what is the average height of troposphere. तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे हम लोगों ने सीरीज जो कवर किए हैं वहाँ पे हमने different layers of, uh, atmosphere discuss किया है, जैसे कि होता है सबसे पहले ट्रोपोस्फियर, फिर स्ट्रेटोस्फियर, मीसोस्फियर, थर्मोस्फियर और एक्सोस्फियर, ठीक है। और ओजोन लेयर जो है ये पाया जाता है कहाँ पे, स्ट्रेटोस्फियर में, है ना। तो यहाँ पे कुछ अलग क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आपसे एवरेज हाइट ऑफ ट्रोपोस्फियर पूछा जा रहा है। तो हाइट जो है ना ट्रोपोस्फियर की, यहाँ पे ये होती है ऑप्शन नंबर ए 13 किलोमीटर। तो इसका एक रेंज है, आप देख सकते हैं 12 से 18 किलोमीटर तक जो है यहाँ पे होता है ट्रोपोस्फियर। फिर 11 से 50 किलोमीटर तक स्ट्रेटोस्फियर होता है। उसके बाद 40 से 50 से लेकर के 80 टू 90 किलोमीटर तक होता है मीजोस्फियर, 80 से 800 तक थर्मोस्फियर और 800 से 3000 किलोमीटर तक एक्सोस्फियर होता है, राइट। तो यहाँ पे option number A friends right answer हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और आगे जाने से फ्रेंड्स पहले मैं बता दूं आपको, हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ना, ये है www.ravibooks.pdf.com।
ये लॉन्च हो गई है। यहाँ पे आपको Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएगी, तो आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा कंटेंट आपके लिए प्रोवाइड किया गया है जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। तो अगर आप Current Affairs, हम तो यहाँ पे स्टैटिक जीके कवर कर रहे हैं आपके एसएससी एग्जाम्स के लिए, Current Affairs जो है ना 2023 का आप इस पीडीएफ से कवर कर सकते हैं, जहाँ पे जनवरी से दिसंबर का Current Affairs आपके लिए अच्छे तरीके से पूरा कवर किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पे, Carnatic music is confined to. तो कर्नाटिक म्यूजिक जो है ये कहाँ तक सीमित है? ये friends southern states of India तक सीमित है, तो ये हो जाता है कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरला। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा। देखिए, India's first 24 into seven solar powered village Modhera is located in which state. देखिए फ्रेंड्स, इंडिया का पहला 24 into seven solar powered village है ना, ये बन गया है मोधेरा, है ना। तो आपको बताना ये किस स्टेट में लोकेटेड है। तो फ्रेंड्स ये Current Affairs का ही पार्ट है, बट आपको ये पता होना चाहिए इसका लोकेशन कहाँ पे है। तो फ्रेंड्स मोधेरा जो है ना गुजरात में लोकेटेड है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ friends this village is famous for sun temple, यहाँ पे सन टेम्पल भी है, तो इस वजह से मोधेरा ऑलरेडी काफ़ी फेमस है। और फ्रेंड्स ये यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इंक्लूडेड है। नेक्स्ट रहेगा Dhinodhar hills is located in which state और यूनियन टेरिटरी। तो फ्रेंड्स धीनोधार हिल्स जो है ना ये लोकेटेड है इनमें से गुजरात में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बात की जाए यहाँ पे who among the following discovered neutrons. ठीक है, न्यूट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स की खोज फ्रेंड्स इनमें से किया है जे चैडविक्स ने। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। देखिए केमिस्ट्री से काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पोर्शन है। तो देखिए तीन होते हैं फ्रेंड्स कंपोनेंट्स, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, तो न्यूट्रॉन तो यहाँ पे जे चैडविक ने डिस्कवर किया है, कब? 1932 में, जो कि न्यूट्रल पार्टिकल होता है एटम का। इसके साथ प्रोटॉन की बात की जाए तो प्रोटॉन को जो है अर्नस्ट रदरफोर्ड ने डिस्कवर किया है। और इलेक्ट्रॉन्स की बात की जाए तो इलेक्ट्रॉन्स का डिस्कवरी 1897 में किया है जे जे थॉम्सन ने। तो आपको ये तीनों पॉइंट्स यहाँ पे याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है who is famously known as Bihar Kesari. तो बिहार केसरी के नाम से इनमें से कौन जाने जाते हैं? तो फ्रेंड्स ये जाने जाते हैं यहाँ पे Shri Krishna Sinha. Option number B right answer है। देखिए श्री कृष्ण सिन्हा है कौन? Who is lovingly known as Bihar Kesari for his thunderous voice when he addressed the masses, played a remarkable role in the history of Bihar pre and post independence. Also known as Shri Babu, he was born in Khanwa in the Nawada district of Bihar on 21st October 1887. तो इनके थंडरस वॉइस के लिए जाने जाते थे और इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है प्री और पोस्ट इंडिपेंडेंस में। और फ्रेंड्स इन्हें श्री बाबू के नाम से भी जाना जाता था। तो बिहार केसरी और श्री बाबू दोनों ही इनके अदर नेम्स हैं।
Next, Warli painting is a folk painting of which state of India? तो फ्रेंड्स वर्ली पेंटिंग जो है ये फोक पेंटिंग ये जो है फेमस है फ्रॉम महाराष्ट्र। तो आप देख रहे हैं ये कुछ ऐसा दिखता है वर्ली पेंटिंग, ये महाराष्ट्र का फेमस फोक पेंटिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पे, who is famously known as father of Indian nuclear programme? तो भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में कौन प्रसिद्ध है? तो father of Indian nuclear programme इनमें से कहे जाते हैं friends Homi J Bhabha. Right answer option number A हो जाएगा। देखिए होमी जे भाभा को यहाँ पे father of Indian nuclear programme कहा जाता है और इन्होंने फ्रेंड्स एटॉमिक एनर्जी को स्टैब्लिश किया था ट्रॉम्बे में। It was later renamed as Bhabha atomic research centre. तो अभी जिसे हम भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के नाम से जानते हैं ना, इसे जो है होमी जे भाभा ने स्टैब्लिश किया था और इन्हें father of Indian nuclear programme कहा जाता है। Next, which of the following river originate in Rajasthan? तो इनमें से ऐसा कौन सा रिवर है जो ओरिजिनेट होता है कहाँ से? राजस्थान से। तो फ्रेंड्स राजस्थान में इनमें से बानस रिवर ओरिजिनेट होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रिवर्स ऑफ राजस्थान, तो जो रिवर्स ड्रेन होते हैं अरेबियन सी में, तो ओरिजिनेशन इसका है राजस्थान में, लूनी, साबरमती और माही। रिवर जो ड्रेन होते हैं बे ऑफ बंगाल में, बानस, चंबल और बंगंगा। और जो इनलैंड ड्रेनेज है वो है सोत साबी, कांतली और साथ में रूपरेल। ठीक है, तो ये सब राजस्थान के रिवर्स हो गए। ऐसे ही हम हर एक स्टेट के जो रिवर्स हैं उनको आगे आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे। Next question, which of the following article of Indian constitution is related to writ of high court? तो रिट से इनमें से कौन सा आर्टिकल एसोसिएटेड है? तो फ्रेंड्स ये एसोसिएटेड है आर्टिकल 226। नेक्स्ट है, which Indian writer wrote the famous book Mansarovar? तो फ्रेंड्स मानसरोवर बुक इसको यहाँ पे लिखा गया है बाई प्रेमचंद। इसके साथ फ्रेंड्स प्रेमचंद की काफ़ी सारी फेमस बुक्स हैं जैसे कि गोदान, बाजार ए हुस्न, कर्मभूमि, इसके साथ शतरंज के खिलाड़ी, गबन, मानसरोवर और ईदगाह। तो ये कुछ फेमस बुक्स प्रेमचंद के द्वारा लिखे गए हैं। आपका अगला question, who led the battle of Plassey on behalf of British East India Company? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से बैटल ऑफ प्लासी जो है ये किसने स्टार्ट किया था? ये स्टार्ट किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। तो फ्रेंड्स बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ है? ये हुआ है 23 जून 1757 को। किसके बीच में? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में किस, अ, स्टार्ट किया था रॉबर्ट क्लाइव ने, और इसके साथ हुआ है ये सिराजुद्दौला के साथ। सिराजुद्दौला कौन थे? ये लास्ट, अ, नवाब थे बंगाल के। तो इन दोनों के बीच में हुआ है बैटल ऑफ प्लासी। चलिए अगला question, the famous monument Aram Bagh was built by Babur. पहली बात तो आप याद रखिए आराम बाग को बाबर ने बिल्ड किया है। बात करें ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये लोकेटेड है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में। देखिए आराम बाग जो कि ओल्डेस्ट मुगल गार्डन है इंडिया का, इसको बाबर ने कंस्ट्रक्ट करवाया था 1528 में। और फ्रेंड्स ये 5 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट लोकेटेड है ताजमहल से, ठीक है।
अगला क्वेश्चन रहेगा which of the following shortcut key is used to switch to print preview in M S Word 365। तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए यहाँ पे जो शॉर्टकट यूज किया जाता है ये हो जाएगा control alt I. Option number B इसका फ्रेंड्स राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, the industrial policy resolution of 1956 formed on the basis of. तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में किस 5 ईयर प्लान में डिस्कस किया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट और most favourite टॉपिक question of SSC है ये। हर एक, अ, फ्रेंड्स एसएससी एग्जाम में जो है ना 5 ईयर प्लान से क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। और खासकर सेकेंड ईयर फाइव, अ, जो सेकेंड 5 ईयर प्लान है इससे आता है। तो यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में बात किया गया है सेकेंड 5 ईयर प्लान में। देखिए सेकेंड 5 ईयर प्लान जिसने फोकस किया था रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन में, और ये 1956 से 1961 के लिए दिया गया था। इसमें हम इसको फ्रेंड्स महालनोबिस प्लान के नाम से भी जानते हैं। आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ऑलरेडी ये क्वेश्चन आया भी हुआ है कि महालनोबिस मॉडल के नाम से किस 5 ईयर प्लान को कहा जाता है। तो ये सेकेंड 5 ईयर प्लान को कहा जाता है और इस 5 ईयर प्लान में फ्रेंड्स 5 स्टील प्लांट्स को भी स्टैब्लिश किया गया था। Next, which of the following was the capital of Pallavas. तो पल्लवास का कैपिटल इनमें से कौन सा है? तो कैपिटल ऑफ पल्लवास यहाँ पे है Kanchipuram. Next question, which Indian financial institution protects investor in the stock market. तो स्टॉक मार्केट में मतलब आपको बताना है कि स्टॉक मार्केट को कौन सी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है बैक करती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये प्रोटेक्ट करती है यहाँ पे सेबी, मतलब security and exchange board of India. Option number C friends इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात करें सेबी के बारे में तो देखिए फ्रेंड्स सेबी जिसका फुल फॉर्म है security and exchange board of India, इसको 12 अप्रैल 1988 को स्टैब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में लोकेटेड है और इसकी चेयरपर्सन है माधवी पुरी बुच। अगला question, which of the following is useful for the treatment of disease scurvy disease, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्कर्वी जो है ना विटामिन सी के डिफिशियंसी से होता है, है ना। तो इसको ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है आंवला, क्योंकि आंवला जो है विटामिन सी से रिच होता है। तो ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स यहाँ पे सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, hypokalaemia is caused by the deficiency of. तो हाइपोकैलेमिया ये किसकी डिफिशियंसी से होता है? ये होता है फ्रेंड्स पोटेशियम की डिफिशियंसी से। ऑप्शन नंबर बी फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ बात करें आयोडीन की डिफिशियंसी से क्या होता है, तो फ्रेंड्स आयोडीन की डिफिशियंसी से होता है गोइटर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिएगा, व्हाट इज एमआरआई। तो एमआरआई का फ्रेंड्स आपको फुल फॉर्म बताना है, ठीक है। एमआरआई आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है, what is, what does R stand in MRI, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है option number C magnetic resonance imaging. और अगर आपसे पूछा जाए आर क्या है तो ये है रेजोनेंस।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, who is famously known as sitar maestro in India. तो भारत में सितार वादक के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो ये हैं फ्रेंड्स पंडित रविशंकर। देखिए फ्रेंड्स, बात करें इनके बारे में, Pandit Ravishankar is famously known as sitar maestro in India. He was a legendary musician and composer who was born in Varanasi. तो इनका जन्म वाराणसी में हुआ था 1920 में और इन्होंने यहाँ देखिए यही पास्ड अवे इन 2012। फ्रेंड्स, इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया है 1999 में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पंडित रविशंकर जी को भारत रत्न से कब नवाजा गया, तो इन्हें 1999 में ये अवार्ड दिया गया है। ऐसे क्वेश्चंस एसएससी एग्जाम्स में काफ़ी देखे जाते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका, Dhuska is a popular food item of which state. तो देखिए धुस्का है ना, आप पिक्चर देख सकते हैं, ये कुछ ऐसा दिखता है। ये एक पॉपुलर फूड आइटम है फ्रेंड्स, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड का। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the shortcut key to save a file in M S Word 365। तो सेव करने के लिए किसी फाइल को जो शॉर्टकट यूज किया जाता है वो होता है कंट्रोल एस। ठीक है, और जैसे मैंने आपको बताया कंट्रोल सी क्या होता है, ये होता है कॉपी। कंट्रोल वी क्या होता है, ये होता है पेस्ट। और साथ में कंट्रोल एक्स की बात की जाए तो ये होता है कट। ठीक है, चलिए next question, in which of the following ways heat transfer no medium is required. तो इनमें से कौन सा ऐसा हीट ट्रांसफर का मेथड है जिसमें ट्रांस मतलब मीडियम की ज़रूरत नहीं होती? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रेडिएशन। बात करते हैं रेडिएशन है क्या, इसके साथ कंडक्शन और कन्वेक्शन के बारे में बात करेंगे। तो पिक्चर के सहायता से हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए कंडक्शन में क्या होता है, कंडक्शन में क्या है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे अगर आप वाटर को बॉईल कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जो इसका हैंडल है यहाँ पर भी आपको हीट महसूस होता है। ठीक है, ये क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी जो होता है, हीट जो होता है ट्रांसफर होता है। ठीक है, तो इसे हम कंडक्शन कहते हैं। वही बात करें कन्वेंशन, तो कन्वेंशन में क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफर होता है मास मोशन ऑफ मॉलिक्यूल की वजह से, और रेडिएशन जहाँ पे मीडियम की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे देखिए ये एक पर्टिकुलर मीडियम है जिससे हीट ट्रांसफर हो रहा है, यहाँ पे भी ये मीडियम है, है ना। बट रेडिएशन में क्या है फ्रेंड्स, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो रेडिएशन है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की यहाँ पे सहायता से फैलती है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आप ये हीट है, आप यहाँ पे इसको हाथ रखते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली वो जो हीट है महसूस होता है, और यहाँ पे कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्टली आपको महसूस हो रहा है। ठीक है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेडिएशन। तो ये तीनों टाइप्स होते हैं हीट ट्रांसफर के। अगला question, which of the following is not a output device. तो इनमें से आउटपुट डिवाइस नहीं है, ये है फ्रेंड्स बार कोड मैट्रिक्स। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि बार कोड रीडर क्या करता है, ये इनपुट लेता है, तो ये एक इनपुट डिवाइस है। यहाँ पे बात करें आउटपुट और इनपुट डिवाइस की, तो इनपुट में देखिए क्या क्या है, बार कोड रीडर है, स्कैनर है, ऑप्टिकल पेन है, कीबोर्ड है, जॉयस्टिक है। तो फ्रेंड्स इनपुट डिवाइस क्या करते हैं, ये इनपुट देते हैं लेते हैं, ठीक है, जैसे कीबोर्ड, यहाँ पे आप कीबोर्ड में कीज को प्रेस करके जो है इनपुट ले रहे हैं, राइट। तो ये होता है इनपुट डिवाइस। और आउटपुट में क्या आपको प्रोडक्ट मिलता है, जैसे अब अगर आप यहाँ पे कुछ कीबोर्ड में टाइप कर रहे हैं, आपको स्क्रीन में दिख रहा है तो आपको आउटपुट मिल रहा है ना, तो वो हो जाता है आउटपुट डिवाइस। तो एग्जाम्पल्स हैं आउटपुट डिवाइस के headphones, headset, laser printer, plotter, screen, speaker और इंकजेट प्रिंटर। नेक्स्ट रहेगा who among the following devised a policy that came to be known as doctrine of lapse. तो फ्रेंड्स डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये नीति किसने यहाँ पे तैयार की थी? तो इसको फ्रेंड्स दिया गया था बाई लॉर्ड डलहौसी। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पे which of the following disease is not caused by mosquito bite. तो मस्कीटो बाइट से इनमें से कौन सा डिसीज नहीं होता है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स नहीं होता है हेपेटाइटिस। एलिफेंटिएसिस, डेंगू और मलेरिया जो है ये मस्कीटो के बाइट से होता है। और हेपेटाइटिस क्या है फ्रेंड्स? हेपेटाइटिस एक वायरल इन्फेक्शन है, ये यहाँ पे मस्कीटो से नहीं फैलता है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन रहेगा the preamble of Indian constitution is borrowed from the constitution of. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारा प्रेम्बल है ये किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? तो फ्रेंड्स इसको लिया गया है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से। थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था सारा जो भी प्रोविजंस हमने डिफरेंट कंट्री से लेके आए हैं, है ना, तो वहाँ पे हमने ये पढ़ा था कि प्रेम्बल और जो फंडामेंटल राइट्स हैं ये सब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिए गए हैं। अगला question, the forty second amendment act 1976 of Indian constitution has added which of the following in the preamble of the constitution. तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से इनमें से कौन से वर्ड को ऐड किया गया है प्रेम्बल में? तो यहाँ पे फ्रेंड्स ऐड किया है सेक्युलर वर्ड को। देखिए preamble has been amended by forty second constitutional amendment act 1976 which added three words. यहाँ पे तीन वर्ड्स ऐड किए गए हैं। ऑप्शन में अगर जो भी आपको मिले वो आप टिक कर सकते हैं। सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड्स हैं जिनको ऐड किया गया है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से। तो ऑप्शन में सिर्फ सेक्युलर गिवन है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला question, who was the first Indian army officer to be promoted to the rank of field of marshal. तो फील्ड मार्शल के पद पर पदोन्नत होने वाले पहले भारतीय सेना अधिकारी कौन थे? तो ये थे फ्रेंड्स सैम मानेकशॉ। अगला question, the Mahanadi basin does not extend over which state. तो महानदी जो है फ्रेंड्स इनमें से कौन से स्टेट में नहीं जाती? तो पहले बात करते हैं कौन कौन से स्टेट में बहती है। तो फ्रेंड्स छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में ये बहती है, है ना, इसका फ्लो है। बट ये नहीं है कहाँ पे? ये नहीं है कर्नाटका में। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स, और आपका लास्ट क्वेश्चन है which five year plan was based on the ideas of Mahalanobis. तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया है वीडियो में फ्रेंड्स, ये मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन होता है एसएससी का सेकेंड फाइव ईयर प्लान, ठीक है। सेकेंड फाइव ईयर प्लान को हम महालनोबिस मॉडल के नाम से जानते हैं। यहाँ पे रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये हो गए हमारे टॉप 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ऐसे ही और भी क्वेश्चंस हम आगे आने वाले सेट में लेके आएंगे। तो यहाँ पे हमने कुछ 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिफरेंट टॉपिक से लेके इंक्लूड किया था, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपके साथ कवर किए हैं। आगे आने वाले वीडियोस में हम और भी डिफरेंट टॉपिक से क्वेश्चंस को लेकर के आपके पास प्रेजेंट करेंगे। चलिए अब अगर आपने अच्छे से वीडियो को देख लिया है तो आपके दो टेस्ट क्वेश्चन हैं जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। पहला क्वेश्चन रहेगा, which of the following is the largest peninsular river in India. तो largest peninsular river of India इनमें से कौन सा है, ये आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ में आपका क्वेश्चन है, which dance is performed by the women of Maharashtra. तो महाराष्ट्र की वुमेन्स के द्वारा यहाँ पे कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ में फ्रेंड्स मैंने आपको बताया है हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में, ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. तो यहाँ पे आपको Ravi Sir की जीके और Current Affairs की पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएगी। फ्रेंड्स हम यहाँ पे सीरीज़ में कवर कर रहे हैं स्टैटिक जीके पोर्शन, है ना। Current Affairs पोर्शन को आप जो है एग्जाम्स के लिए इस पीडीएफ से प्रिपेयर कर सकते हैं। 2023 का जो Current Affairs है वो आप, आपके आने वाले एसएससी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ में Polity का यहाँ पे पीडीएफ भी आपके लिए प्रेजेंट किया गया है, 5000 प्लस यहाँ पे क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं, तो ये भी आप इस वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.